तो पहला केस तो बहुत सिंपल है बेटा, जैसे आपको दोनों फोर्स से एफ फोर्स से खींचा आपने तो आपको यंग्स मॉडुलस मटेरियल का गिवन है, कितना फोर्स लगाया ये गिवन है, area of cross section given है। तो आपसे पहले ही मैंने बताया यंग्स मॉडुलस इसी सिचुएशन के लिए डिफाइन है, और तो मतलब यंग्स मॉडुलस वाला ये फार्मूला जब भी लगा रहे हैं तो दोनों तरफ सेम फोर्स होना चाहिए बेटा, ठीक है ना। जिस भी लेंथ पर लगा रहे हैं उस लेंथ के एंड पर दोनों तरफ सेम फोर्स होना चाहिए, तब ये निकल के आएगा, क्योंकि इसको निकाला ही ऐसे गया, ठीक है। F by A delta L upon L, तो यहाँ से एक्सटेंशन अपने आप कितना निकाल देंगे आप, F L upon Y into A। Initial length बताओ आपको, फोर्स कितना लगाया है, Young's modulus of the material and area of cross section, ठीक है। तो यहाँ से अपने आप आपका जो भी एक्सटेंशन होगा वो निकल के आ जाएगा। अब मान लीजिए आपके पास इस तरह से दो रॉड कंबाइन कर दीजिए। दूसरा केस इस तरह का है कि दो अलग अलग एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की रॉड कंबाइन कर दी गई और इसका Y1 है, A1 है, लेंथ इसकी L1 मान ली, इस लेंथ की L2 मान ली, और यंग्स मॉडुलस Y2 A2, इस तरह से पैरामीटर्स हैं और दोनों तरफ से आपने इस पर F force से इसको इस तरह से लगाया। तो find out total extension of the composite rod. ये रॉड से जो सिस्टम बन गया है दो रॉड से, इसका टोटल एक्सटेंशन आपको बताना है। Find out total extension, extension की भी स्पेलिंग भूल गए, extension of rod, find out total extension of the rod. इस रॉड का टोटल एक्सटेंशन कितना होगा जब आप इसको दोनों तरफ से F4 से खींचेंगे, ठीक है। तो सीधी सी बात है, जितना दोनों का सम होगा वही टोटल एक्सटेंशन होगा। तो आप दोनों का या तो इंडिविजुअल निकाल के ऐड कर दें, ठीक है। तो इंडिविजुअल निकाल सकते हैं क्या आप? धर्मान बताइए कुछ इस बारे में, क्या आप इंडिविजुअल इनका एक्सटेंशन निकाल सकते हैं क्या? कैसे निकालेंगे बताइए, इसका निकालना है तो आप इसको सिस्टम लेंगे, L1 है, इधर फोर्स F लग रहा है तो आपने इसको यहाँ से काट दिया, तो और इधर फोर्स इधर आएगा, इधर आएगा, कैसे आएगा फोर्स, कैसे लगाऊं? हाँ वही बैलेंस नेट फोर्स जीरो रखने के लिए। और दूसरी वाली को भी बना लीजिए इस तरह का ही सिस्टम, इस पर F force इधर आ रहा है तो यहाँ पर F force इधर आएगा। तो ये तो बहुत जाना पहचाना सा यंग्स मॉडुलस की डेफिनेशन वाला सिस्टम बन गया है, तो यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो ऐसे कंपोजिट रॉड में भी इसी तरह से निकल जाएगा, बस आप इंडिविजुअल लेके निकाल दें, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में टोटल एक्सटेंशन निकालने में आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये दोनों सिस्टम बेसिकली यंग्स मॉडुलस की डेफिनेशन पर ही बेस्ड हैं। तो डेल्टा F1 इसी से लिख दीजिए, FL upon YA जैसे लिखा आपने, फोर्स तो सेम है, FL1 upon Y1 A1 plus FL2 upon Y2 into A।
ठीक है, तो एफ कॉमन ले सकते हैं, इसका फाइनल आंसर ये आ जाएगा y1 a1 plus L2 upon y2 into. यहाँ तक बेटा किसी को थोड़ी भी दिक्कत तो बताइए मुझे एक बार, एक्सटेंशन ऑफ रॉड लिखने में, टोटल एक्सटेंशन लिखने में।